बिस्मिल्ला रह्मारी रहीम, असलाम अलेकुम, हमारा टॉपिक है DNA डैमज, DNA डैमज को हम एक्स्प्रेइन करेंगे कि DNA डैमज क्या होता है, किस तरह से होता है, क्या कैस की रीजिंज होती हैं, और क्या कैस की पाइपस होती है DNA डैमज की, So, let's get start with the definition of DNA damage, that is, any change in the structure of DNA that cause cellular injury and reduces the reproductive fitness of an organism, is called DNA damage. DNA के structure में कोई भी ऐसे changes आजाना, कोई भी ऐसे alteration या modifications आजाएं, जो cellular injury कास करें, और organism की reproductive fitness रहती हैं, तो इसे हम DNA डैमज कहते हैं. DNA डैमज बैसिकली दो तरह से हो सकता है, एक endogenous damage और दूसरा exogenous damage. Endogenous damage के अंदर जो भी mechanism है, जो भी machinery के अंदर बहा कर रही है, उसके अंदर बेस पेरिंग माजबूद है, उन में internally कोई error आजाएं, जिसके वज़ा से DNA damage हो जाएं, तो उसे हम कहते हैं, एक्सटर्न अग्स्टर्न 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 अजन्स के वज़ा से, DNA damage, there are basically four types of DNA damage, first is single base alteration, second is two bases alteration, third one is chain breaks or chain breakage, fourth one is cross linkage, यह DNA की four basic types है DNA के damage की, सबसे पहले हम single base alteration को discuss करेंगे, single base alteration क्या होता है, कि DNA में जो भी bases मोजूद होती है, गवाने, cytosine, hyamine, adenine, uracil, वगएरा, उनमें जो DNA के अंदर जो nucleotide bases होती है, उनमें से किसी ना किसी point पे कोई एक base, जो है, उसमें ऐसी alterations आजाती है, यह changes आजाती है, जिसके वज़ा से कोई ना कोई हाता है, तो इसे हम demionation क्याते है, यह एक से होती है, यह addition of water की वज़ा, सब्सक्ति होती है, यह हमारे पास deburination का को मतलब है removal of a purine base यह माइनेशन के अंदर तो एक amino group remove होता है निक्रोटाइड बेसे के उपर से लेगन डीपुरिनेशन में कहाता है कि पूरी की प्यूरी एक प्यूरीन बेस जो है वो remove हो जाती है यह भी addition of water की वज़े से होती है इसके होती है तो इसकी वज़ा से बीडियन के अंदर को एक बेस डिस्टर्ब हो जाती है यानि सिंगल बेस अलडरेशन कास हो जाती है तो जब डिलीशन होती है तब एक सिंगल बेस डिस्टर्ब होती है सिंगल बेस अलडरेशन कास होती है फौर्थ रीजन हमारे पास आजाता है इंजर्शन का मतलब होता है addition of any extra nucleotide base मतलब कोई न की बेस की addition हो जाना डिलीशन मतलब रिमोव हो जाना और इंजर्शन मतलब एड हो जाना कोई भी ऐसी extra nucleotide base DNA के स्ट्रक्चर के अंदर तो जब यह addition यह insertion होती है तो इसके वजह से भी यह हम करें जो फिजिकल जो इनके अपेरंस होता है यह फिजिकल स्ट्रक्चर होता है यह तो निकलोटाइब बेस की तरह होता है लेकिन इनका जो chemical structure होता है वो उनसे different होता है तो अगर यह original nucleotide bases की जगह पे यह incorporate कर चाहिए DNA के structure के अंदर तो फिर उसमें disturbance होती है कोई single base उसमें disturb हो जाती है उसमें alteration आ जाती है तो यह भी हमारा एक reason होगा single base alteration का last हमारे पास आता है alkylating agents agents, alkylating agents क्या होते है ऐसे chemical जो कोई ना कोई alkyl group किसी ना कि ड्याने की कि बेस में एड कर देते हैं किसी वी base के अंदर, जब यह कोई भी alkyl group ड्याने की bases के अंदर तो यह भी disturbance कवक पास करता है कोई एक base तो यह हमने देखा कि single base alteration क्या होती है यह किस वज़ा से होती है इसके क्या reasons होती है और भी हमने details से discuss किया है तो जो यह सिंगल base alteration होती है उसके वज़ा से DNA damage होता है यह तो एक टाइप होगी DNA damage की अब हम उसकी second time देखेंगे जो है two base alteration इसको हम double base alteration भी बोल सकते हैं two base alteration में क्या होता है कि DNA के structure के अंदर कोई ना कोई दो nucleotide basis जो है disturb होगी उनमें कुछ alteration जा ऐसे changes आएंगे जिनके वज़ा से दो basis disturb होगी तो यह two base alteration कहलाएगी और two base alteration की वज़ा से भी हमारे DNA damage होता है यह two base alteration basically किस वज़ा से होती है इसके क्या reasons होते है फर्स जिसका reason होता है thiamine dimers formation thiamine dimers का बना और second होता है alkylating agents alkylating agents की वज़ा से भी thiamine dimers क्या होते हैं appear of abnormally chemically bonded adjacent thiamine basis ऐसे हम thiamine dimers कहते हैं यहां पर आपको structure नजर आ रहा है यहां हमारे पास यह हमारा DNA का strand है यह हमारा DNA strand है DNA strand के अंदर उसकी जो तमाम nucleotide bases होती है वो present है governing cytosine thiamine adenine basis के अंदर present है यहां पर आपको नजर आ रही होंगी यह 2 thiamine basis present है और इसके वाले strand फैंड पर दो adenine bases present है thiamine basis का का क्या होता है basically इनको अपने सामने वाले adjacent adenine basis होती है इनके साथ pairing करनी होती है इनके साथ bond बनाना होता है लेकिन यहां पे कुछ ऐसी abnormalities काज हो जाते हैं जिनकी वज़े से जो thiamine basis होती है यह सामने वाली adenine basis के साथ pairing करने की बजाए यह आपस में bonding कर जाती है आपस में अपना एक अलादा bond बना लेती है, adenine के साथ bond नहीं बनाती तो यहां पे एक abnormal structure बनता है जिसको हम thiamine dimer कहते हैं यह thiamine dimer होता है यह basically होता कि इस वज़ा से यह ultraviolet light की वज़ा से होता है UV radiation की वज़ा से यह thiamine dimers की formation होती है इसकी वज़ा से यह thiamine dimers बनते हैं तो यह एक abnormality कास हो जाती है यहां पे हमें नजर आ रहा है कि दो बेसिज जो है thiamine basis और डिस्टर्ब हो रही है और इसके साथ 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 की जो सामने वाली दो adenine basis हैं वह भी डिस्टर्ब हो रही है तो दो बेसिज यहां पे डिस्टर् हो जाता है second is local rating agents to be salving nation का all great इस पर दो कोई नो कोई अलकाइल ग्रूप किसी ना किसी जो डियाने की बेस हो तिन इक्रोटरी बेस के साथ है तो इससे वह हम अलकाले गेंट हैं तो उसी हम अलकाले प्वर्जा से भी तू बेसे लट बेसिज का आज होती है जब यह दो बेसि इसकी थर्ड टाइप है which is chain breaks यह इसको हम chain breakage भी बहुं सकते हैं chain breakage में क्या होता है कि DNA का strand होता है उसकी जो chain होती है वो कहीं न कहीं से कीसी न किसी point पर break हो जाती है तूट जाती है तूट जाती है देमेज हो जाती है यहाप आप structure में देख सकते हैं इसकी जो चेन है वह यहां से ब्रेक हो चुकी है यहां से तूट चुकी है यह आप देख रहे हैं तो जब यह चेन ब्रेक होती है तो इसको हम चेन ब्रेकिज कहते हैं यह थर डाइक होती है डिया ने डैमेज की यह चेन ब्रेकिज बैसिकली किस वज़ा से होती है इसके भी र अल्फा बीटा गामा और एक्सरेज आजाती है और नौन आइनाजिंग रडियेशन में अल्ट्रावाइलेट, विजिबल लाइज, इंफररेड, माइक्रोवेव एंड रेडियो फ्रिक्वेंसी वगर आ जाती है इन रडियेशन की वज़ा से जो DNA का स्टेंड होता है उसकी च और यानी की चीयन ब्रेक होती है तो इसकी वज़ासे भी हमारा ब्ले ने डैमज हो जाता है तो यह हमारी था ने डामेज की याल पर फॉर्ट टाइप है ड्टै ड्य देमज के हमारे पास जो है क्रॉस लिंकर्ज पहले हम थीन ड्राइप्स पर ंदेनल यहां पर देखें बैाबग्राम में पर ङयां पर इसकर मुझूद है इसके अंदर इसकी नु소लोटीट बेसस मौजूद है यह जो इसकी नुचलोटर बेसेस मौजूद हैं यह घुलोटीट बेस को चोड़ के इससात वाली जो बेस हो इसके साथ बॉन्डीं कि यह यहां सेकते हैं यह जो रेट डॉutral .... रहे होंगे यहां पर इन्होंने यह bonding की हुई है तो यह इन्होंने abnormal bonding की हुई है यह cross linkage हुई है इनके दरम्यान इनको चाहिए कि यह आपस में इस तरह से bonding करें आपस में अपनी adjacent basis के साथ यह bond बनाएं लेकिन यह अपनी adjacent basis को छोड़के उसी की जो next basis होती है उसके साथ यह linkage कर जाती है और यह उनकी abnormal linkage है यह cross linkage हो यह इनके दरम्यान और इस linkage को हम कहते हैं inter strand मतलब cross linkage तो हो रही है लेकिन यह दो अलग अलग स्टेंड के दरम्यान हो रही है यह cross linkage है तो यह हम inter strand linkage कहते हैं यह next strand में आप देख सकते हैं कि यह niclutide basis पर मौजूद है इन्होंने आपस में bonding करने की हरो यह मोईप से यह सामने बारी अξेंग्स के साथ बूंड बनाना है इस तरह से लेकिन यह पूंडिक ल solar डिए आप टो इसे यहां प्धार्स्ट करहते हैं यह तो यहां पर यहांप पर क्रॉस लिंगें। सबस्ट निदेक्छेटो sü 괜찮아 जिले हैं। दिखनुधे म्ускर प२हीं को चाहा हो पानिदॉB काल्स हो यहां यहांपर सबस्ट मॉंदेगा से लाते हैं। सभी पीहांद हम्च कि आपको टाइप हे DNA damage की जिसके वज़ा से DNA damage हो जाता है तो इसमें हमने interest and eder interest वाला भी देखा के कौन से crosslinkage जो है वो itt21C恐 principe हो रही है और यह हमारी last type थी DNA damage थी hope कि आप लोग समझे या होगा अभर आप और कोई भी इसमें problem हो या कोई भी क्वेस्टिन्स हों तो आप मुझे बोच सकते हैं और थैंक यू सो मच अला आफिज